किया हुआ जब बांगलादेश में महादेव के चमतकार के आगे उपद्रवियों को भी घुटने टेकने पड़े और दिखाए दिया धाकिश्वरी देवी का ऐसा चमतकार जिसने पूरे बांगलादेश को हिला कर रख दिया आज की वीडियो में इस घटना के पीछे का पूरा रहसे सामने लाने वाले हैं बांगलादेश के हालात बेकाबू हो चुके हैं बांगलादेश में अब उपद्रवियों ने अलपसंद ख्यक हिंदूओं को निशाना बनाना शुरू कर दिया भीर चुन चुन कर हिंदूओं को निशाना बना रही है घरों में आग लगाई जा रही है दुकानों में लूट जा रहा है बांगलादेश में सत्ता संकट के बाद अब वहां रह रहे हिंदूओं के अस्तित्व संकट मंद्राने लगा है बांगलादेश में हिंदूओं की संख्या एक करोर 21 लाख के आसपास है वैसे तो ये सालों से प्रताडित हो रहे थे लेकिन अब उनके साथ खुलियाम अत्याचार हो रहा है वहां कटर पंथियों को अचानक नई शक्ती मिल गई है और इस शक्ती के शिकार हो रहे है वह हिंदू जो बांगलादेश में किसी तरह जो बांगलादेश में अपनाक्षित राज्य जीवन गुजार रहे थे लेकिन इस 24 घंटे के अंदर में जो हो रहा है उसे देखकर पूरी दुनिया भाइभीत है ऐसा लग रहा है जी बांगलादेश की आर्थिक स्थिती श्रीलंका जैसी बन चुकी है वो अब धार्मिक रूप से पाकिस्तान की राह पर तीवर गती से चल चुका है क्योंकि जिस तरह पाकिस्तान में सक्ता का रिमोट कटरपंथियों के हाथ में होता है अब बांगलादेश में भी कुछ ऐसा ही द्रिशय नजर आ रहा है इसके सबसे ज़्यादा पीरित हिंदू परिवार है जिनके वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहे है हर वीडियो में बांगलादेश के कटरपंथ वाले नए रूप का प्रमान देख रहा है लेकिन आप बांगलादेश में हो रहे हिंदू उपर अत्याचार पर क्या विचार रखते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा अब हम एक ऐसी घटना के बारे में आपको बताने जा रहे हैं जहां देवी के चमतकार के सामने उपद्रवियों को भी अपने घुटने देखना पड़े दोस्तों जब बांगलादेशी जब ये सब करके हिंदू की भावनाओं को नहीं तोड़ पाए तो बांगलादेश के चार प्रसिद हिंदू मंदिरों को निशाना बनाया गया इसक जो देवी दुर्गा का आवतार मानी जाती है हिंदू समुदाय देवी धाका को धाका की पीठासीन देवी मानते है और इसलिए वह धाकेश्वरी मंदिर में आदिशक्ती की पूजा करते हैं कहा जाता है कि इनी देवी के नाम पर धाका का नाम पड़ा है बांगलादेश दुनिया का एक मात्र ऐसा देश है जो मुस्लिम देश होने के बाद भी हिंदू मंदिर को राष्ट्रिय मंदिर का दरजा देता है रिपोर्ट के मुताबिक राष्ट्रिय मंदिर होने के नाते मुख्य मंदिर परिसर के बाहर बांगलादेश का जंडा फेहराया जाता है जब कुछ कट्टर पंथियों ने इस मंदिर का महत्व जाना तो वह समझ चुके थे अगर हिंदूों को सबसे ज़्यादा ठेस पहुँचानी है तो उनके सबसे मुख्य को ही तबाह करना होगा जिसके बाद 150-200 लोग इस मंदिर को निशाना पहुँचने के लिए धाका पहुँचे लेकिन अभी तक वह माता के चमतकार से बेखबर थे लेकिन अपने इस मंदिर को बचाने के लिए उसे क्षेत्र के कई हिंदूों के साथ मिलकर मुस्लिम लोगों ने भी इस मंदिर के आसपास पहरा देने का कार्या किया जो की वास्तव में सराहना का काम है लेकिन सौ से दो सौ उपद्रवियों के सामने बे लोग लिख नहीं पाय और उपद्रवियों ने मंदिर के अंदर प्रवेश करना प्रारंब कर दिया वी एक एक करके के मंदिर की इमारत को द्वस्त करने की कोशिश कर रहे थे लेकिन तभी अचानक से महादेव और माता शक्ती का एक ऐसा इस चमत्कार को देखने के बाद उपद्रवियों के भी होश्ठिकाने आ गए और उन्हें अपना विरोध रोकना पड़ा उसे स्थान पर अचानक से तेजव वर्षा होने लगी और बादलों की भायनकर गर्जना सबको भैबीत कर रही थी ऐसा लग रहा था मानो देवी को क्रोध आ गया है लग रहा था अब सब कुछ भस्म हो जाएगा इसी बीचेक इनसान जो माता के प्रांगन में उपस्थित सिंग को क्षति ग्रस्त करने की कोशिश कर रहा था उसके उपर आकाशिया भायनकर बिजली का प्रहार हुआ और वहुसी स्थान पर जाकर खत्म हो गया ये नजारा देखकर सभी उपद्रवी भैबीत हो गए और मंदिर के बाहर भाग आये तब तक पहरा दे रहे सभी हिंदू मुस्लिम लोगों को भी होशा चुका था और वह भी इस माता के चमतकार को शत शत प्रणाम कर रहा था किसी भी उपद्रवी ने धाका में स्थित धाकेश्वरी मंदिर में घुसने का प्रयास नहीं किया लेकिन कुछ समय जब बात जो माहौल फिर से शांत हुआ पत्नियों ने अलग-अलग ख्षेत्र में फिर से हिंसा फैलाना शुरू कर दिया बांगलादेश मीडिया के मुताबिक पंचगर में कई हिंदूों के घरों में वे कोई के परिशद के महान मुनेंदर कुमार नाथ ने बताया कि ऐसा कोई क्षेत्र या जिला नहीं बचा है जहां हिंदूों पर हमले नहीं हुए उनके पास अलग-अलग इलाकों से लगातार हमले की जानकारी आ रही है रिपोर्ट के मुताबिक हिंदूों को पीटा जा रहा है उनकी दुकानों में लूट पाठ की जा रही है इन हमलों के कारण हिंदू डर के साए में रह रहे हैं बताया जा रहा है दिनाजपुर कस्बे दूसरे अप जिलों में दस हिंदूओं के घरों पर हमला हुआ है हमलावरों ने कस्बे के रेल बजार है में एक मंदर में भी तोड़ फोड की है खानसामा उप जिला में तीन हिंदूओं के घरों पर हमला किया गया लक्ष्मीपुर में गौतम मजूमदार ने बताया कि शाम साधे साथ बजे दो सो तीन सो से ज्यादा हमलावरों ने उन्हें उनकी दो मंजला इमारत में आग लगे दी बांगलादेश में हिंदूओं के खिलाफ हिंदूओं पर मसाला नहीं है ये सिर्फ हिंदूओं का मसाला नहीं है बलकि ये इनसानियत और मानवता का सवाल है क्योंकि ये हिंदू बांगलादेश के नागरिक हैं उनके घरों को लूटा जा रहा है उनके ही देश में इन्हें घर, समपत्ती, जमीन, दुकान, हर चीज से बेदखल किया जा रहा है इससे बड़ा अपराध से बड़ा आत्याचार और क्या हो सकता है बांगलादेश हिंदू उपर हो रहे हैं इतनी भायनकर आत्याचार पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा रोजाना ऐसी सत्य घटना पर आधारित वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रास कर ले अभी के लिए आप सभी दर्शकों